दिल्ली की जनता ने अपना जनादेश दे दिया है। दिल्ली की जनता ने वो जनादेश congress पार्टी के विरुद्ध भी दिया है। भारतीय राष्ट्रीय congress और दिल्ली प्रदेश congress कमेटी की ओर से हम दिल्ली की जनता के इस जनादेश और इस संदेश को सर झुकाकर विनम्रता से स्वीकार करते हैं। congress पार्टी को नए सिरे से, जमीनी स्तर से दोबारा मजबूत करने का संकल्प आज और सुदृढ़ हमारे मन में हुआ है। congress के कार्यकर्ता और साथी, congress के वो सारे नेता जिन्होंने असीम मेहनत इस चुनाव में की, चाहे हमें कामयाबी नहीं मिली, भारतीय राष्ट्रीय congress और दिल्ली प्रदेश congress कमेटी की ओर से हम उनका भी धन्यवाद करते हैं और congress के और दिल्ली के साथियों को आश्वस्त करते हैं कि एक सजग विपक्ष के तौर पर दिल्ली के ढांचागत विकास, दिल्ली की पानी, बिजली, सड़क, कानून व्यवस्था समस्या, बेरोजगारी, अर्थव्यवस्था की बहदूदी, उस पर भारतीय राष्ट्रीय congress के कार्यकर्ता और नेता नजर भी रखेंगे और दिल्ली की जनता की आवाज आगे बढ़ाते रहेंगे। चुनाव की हर हार एक नई सीख है, ऐसा हम मानते हैं। ये हार से हमें इस बात का एहसास जरूर हुआ कि हमें जनादेश नहीं मिला, पर congress के कार्यकर्ता और नेताओं में निराशा नहीं, एक नया संकल्प है नवनिर्माण का, जमीनी स्तर से लेकर आगे बढ़ बढ़ने का, और उस नवनिर्माण के संकल्प के साथ एक बार फिर एक बेहतरीन दिल्ली का नक्शा लेकर हम अपना कार्य करते रहेंगे। आज जो अभी तक प्रारंभिक नतीजे आए हैं उनसे ये साफ है कि आम आदमी पार्टी की जीत दिल्ली में हुई है और चार पांच छह राउंड का नतीजा आ गया है। अब लगभग नतीजे साफ हैं। हम इस मंच से भारतीय राष्ट्रीय congress की ओर से और दिल्ली प्रदेश congress कमेटी की ओर से श्री arvind kejriwal जी को शुभकामनाएं देते हैं दिल्ली में अगले पांच साल शासन के लिए और सकारात्मक सहयोग और आलोचनात्मक भूमिका और एक पैनी नजर हम तीनों बनाए रखेंगे, ये भी हम दिल्ली के लोगों से वादा करते हैं।